तो रिसेंटली अपने अगर देखा रहेगा शू का वीडियो तो वह वीडियो में जस्ट अभी शूट किया हूँ एंड उसके बाद तुरंत में ये वीडियो चालू कर रहा हूँ जो ऐसे सरीज के ऊपर होने वाला है आज जो मैंने ऐसे सरीज बाई किये वह ओनलाइन बाई अब लोग देख सकते हो ये फिलाल मैंने अभी कुछ प्रोब्लम कियो ऐसे मैंने अपना पूरा हेडशेव कर लिया था तो मुझे कैप्स के अभी फिलाल बहुत ज़रूरत है तो मैंने तीन कैप्स ओडर करी है एंड तीनों भी कैप्स बहुत अलग-अलग है इसके पहले म हुथ है बेसिक तो वह भी आप ले सकते हो डिस्क्रिशन में में लिंक डाल दूगा तो चलो वीडियो स्टाट करते है एक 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 एसेसरी एक कैप ऐसेसरी ऐसे में दिखा हो एना सबकी प्राइस भी बताओंगा इस ओफ-लाइन लेना पॉसिवल नहीं तो आप उनलाइन ल वेर करनी कौन से आउटफिट के ऊपर वेर करनी है तो उसी सबसे मैंने वह सोच के मंगये अप लोग ऐसा इमेजिन नहीं करना कि मैं कि से पैसे पहन रो तो यह परस्ट कैप है यहां पर इसका एक लोगो है जहां पर स्टार एंड बॉक्स है एड इसके अंदर तीन कलर यह यह फ्रंट में क्रीम कलर है इसे डेनिम ब्ल्यू कलर एंड यहां पर चारकॉल ग्रे कलर वेर करके दिखाना बहुत इंपोर्ड़न है क्योंकि आप लोगों को इसका अंदाजा रहता है कि यह फ्लैट है या फिर जैसे भी है बैस्बॉल कैप है या पैसे अंदर और एक कलर जो यहां पर यह मैंने नहीं दिखाया का जो प्राइस है वह 429 रुपीज के अंदर और एक जो यह स्क्रीन पर आपको दिख रहा तो यह डार्क ग्रीन कलर का भी कैप है तो यह भी आप ले सकते हो एंड ऐसे सारे कैप से जो विंटेज शूट के लिए अगर फोटो शूट यह जो ब्रैंड है वह बोल रहे है कि यह कभी भी ब्लैक फेड़ेंड नहीं होगा तो इसका बेल्ट की स्टेंडल स्टील का बेल्ट है जिसके अंदर होल से और इसे आप एड़्जस कर सकते हो जैसे हम वाच में एड़्जस करते तो उसी सब से हम लोग यहां पर इसको कर दोंगा एंड मुझे इसके उपर 89% आफ मिला है इसकी जो MRPA वो लोग ने दिखा यह 249 लेकिन यह 281 रुपीज में मैंने भी लिए फिर से मैं कैप दिखा रहो तो यह कैप है यह डेनिम का कैप है यहां पर प्रंट में W का लोगो है कुछ बढ़ा सा एंड पूरा यह ड ब्लू का भी कलर चेंज है एंड पूरा जो ब्लू कलर ही उसके अंदर भी और सारे कलर से तो स्क्रिन पर अभी कुछ आपको कलर सारे बस मैं एक का लिंक डिस्रिप्शन में डाल दूंगा इसके उपर 30% औफ एंड फो डबल टू रूपीज अभी फिलाल सेल के अंदर चल जो ब्रेसलेट है नेक्स्ट वो उसका बॉक्सिंग हो गया तो सेम ही था अभी मैं इसको अप्रुक को दिखाता हूँ है साप जैसे निकल तो यह कुछ ऐसा ब्रेसलेट है जो राउंड लग रहे का आपको लेकिन यह लेकिन यह स्क्वेर एंड बॉक्स टाइप में एंड पूरा पूरा स्टेंडलेस टील का है एंड इसके अंदर भी मुझे एक गोल्ड कलर अवैलेबल था एंड ब्लैक भी था लेकिन मुझे यह स्टील का थोड़ा सा यूज करना था ब्लैक भी करंटली एनवेलेबल ऐसा दिकारा था तो अगर अप लोग चेक करोगे तो देख किने वाले यह वह पे यह ब्रैंडड़ कैप है एंड इसका जो ब्रैंड वह हैं रोएल इन पे लिए तो जो भी राइडर लोग रहते हैंड ज़सको भी अलग-अलग ब्राइंड का किसी करे तो वह ये बाए कर सकते इसका कलर कॉलर कमिनेशन थोड़ा सा अलाग जो तो उसके अंदर दो तीन है यह दो तीन एक्सराइज मुझे अलग अलग करके बहुत जादा कॉसली जा ले थी लेकिन एक जगह पे जो में लिंग आपको प्रोवाइड कर दूंगा तो आप ही वह तीनों चीजे एक की साथ बहुत कम प्राइज में मिलती है तो एक एक करके मै आपको दिखाता हो यह आपको स्क्रीन पे दिख रहे है इसके अंदर चार बता है लेकिन मुझे तो तीन ही रिसीव हुआ है अभी उसके लिए तो मैं कम्रेट करूंगा एंड वो शायद ही मिल जाएगा मुझे लेकिन इन तीन चारों चीजों में से एक जो मिसिंग है वो ह लगे तो इसके साथ-साथ और जो थे दो क्यूबरड वर्टिकल बार पैंडेन तो इसमें एक कलर है ब्लैक एंड एक कलरेस्टेनलेस्टिल का जो सिल्वर कलर होता है अब भी वो ब्लैक वाला में पैन के नहीं दिखाऊंगा क्योंकि ब्लैक टीशिट को पर ब्लैक वो दिखेगा है नहीं तो पैन के दिखाने का मतलब नहीं है यह वो ब्लैक वाला है तो 70% आप बता कि यह 269 रुपेज में मुझे मिलिये तो यह वीडियो में इतनी ऐसे सरीस थी मैं जादा ऐसे सरीस पहनता नहीं हो तो जितनी नीडेट थी और जिसकी जरूरत थी तो उतनी सारी चीज़े है यह भी में रेगुलर अभी पहनूंगा नहीं मुझे पता है तो इसमें से आपको जो भी पसंद आया रहेगा आप ले सक सकते हो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना